हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही परिवार ravin ki pathshala में और आप देख रहे हैं 10th level का Maths एंटीबायोटिक का Dose 2 और मैं हूं इस वीडियो में तत्काल के लिए डॉक्टर रविन। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं गवाते हुए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की तरफ और जो भी इंपॉर्टेंट बात होगा बताना आपको मैं बीच बीच में बताते चलूंगा यदि जरूरी लगेगा तो। तो चलिए शुरुआत करते हैं Dose 2 का पहला प्रश्न से और पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। और इन्फॉर्मेशन का बात ये रहेगा कि ये वीडियो आप जो देख रहे हैं डियर, ये रिकॉर्डेड वीडियो है, रिकॉर्डेड वीडियो चल रहा है, यह लाइव क्लास नहीं है जो आप हमसे पूछेंगे और आपको हम लाइव क्लास में बता देंगे, ऐसा नहीं है। अगर आप पूछते हम नहीं बताते तो आप सीरियस मत लीजिए, ये लाइव क्लास नहीं है। तो पहला प्रश्न जो आपके सामने है क्या लिखा गया है, जो एमटीएस 2022 में पूछा गया है। लिखा गया है कि पहली 50 धनात्मक सम संख्याओं का औसत कितना है। पहली 50 धनात्मक सम संख्याओं का औसत आपको बताना है। कितना आसान सा प्रश्न देखिए, धनात्मक सम संख्या, तो सम संख्या अगर स्टार्ट करेंगे जो 2 से पूरा पूरा भाग लग जाए, तो 2 से यदि पूरा पूरा भाग लग जाएगा तो पहला संख्या लिखेंगे आप 2, ये पहला धनात्मक सम संख्या है। दूसरा धनात्मक संख्या 4 और तीसरा करेंगे तो 6, और इसी प्रकार से कहां तक जाना है तो 50 बार लेना है, 50 धनात्मक संख्या आपको लेना है। तो 50 लेना है तो सोचिए कि 50 धनात्मक संख्या आप कैसे लिखेंगे। देखिए पहला है तो पहला का दोगुना आया, दूसरा के जगह पे दूसरा का दोगुना, तीसरा के जगह पे तीसरा का दोगुना है तो पचासवा के जगह पे 50 का दोगुना यानी कि एक सौ, एक सौ हो जाएगा। यानी कि यह आपका एक सीरीज बन गया 2 4 6 8 10 कहां तक, 100 तक। और औसत निकालना सभी लोग जानते हैं कि औसत बराबर सभी संख्याओं का योग बटा में उसकी संख्या निकालते हैं, लेकिन यहाँ पे वो करेंगे तो काम नहीं चलेगा। करना क्या होगा आपको कि जब कोई सीरीज रहता है जिसके बीच का अंतर सेम रहता है एपी में, यानी कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन समांतर श्रेणी में रहता है, तो क्या करते हैं एवरेज बराबर first plus last divide 2। यहाँ पे फर्स्ट है 2 प्लस में लास्ट है 100 डिवाइड करेंगे 2 से, तो ये 2 से 2 आप नहीं काटेंगे, इसको ऐड करेंगे, 102 डिवाइड में 2, और ये रहा आपका आंसर 51, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया। उम्मीद है आप समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं। विशेष दिक्कत होगा तो आप हमें बता सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मोबाइल नंबर वहां पे दिया गया, आराम से देख के बता सकते हैं, पूछ सकते हैं व्हाट्सएप करके कि सर ये दिक्कत है, उसके लिए हम हैं। अब देखिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न क्या लिखा गया है। अगला प्रश्न जो लिखा गया है।
जो जीडी में पूछा गया था। बत्तीस और चालीस का लघुत्तम समापवर्त्य x के वर्ग से नौ कम के बराबर है, x का धनात्मक मान ज्ञात करें। देखिए ये जो Dose 2 है इसमें जो मुख्य तौर पे एग्जाम होता है 10th level के, जैसे ssc MTS हुआ, GD हुआ, RPF constable है, CRPF constable है, SELECTION POST है और GROUP-D है, ये सब मुख्य एग्जाम है। तो इतना ही में आपको पता चल जाएगा कि किस एग्जाम में कितना टफ और कितना इजी पूछा जाता है। और बाकी जो एग्जाम 10th level के आते रहेगा उसको हम कंपोजिशन में अपडेट करते रहेंगे, घबराना नहीं है आपको। कंटिन्यू कहीं ना कहीं यदि आप बेसिक क्लास कर चुके हैं तो यह आपको प्रैक्टिस के तौर पे बहुत बढ़िया एक तरीका है। Dose 1 Dose 2 डेली एक एक डोज लेते रहिए, ठीक है। और आप लोगों का प्यार बना रहेगा तो इसी टाइम में 8 बजे शाम में ही आपको लाइव क्लास मिलेगा Dose 3 4 5 कैसे नाम से। तो आप हमें बताइएगा कि आप इसका लाइव क्लास लेना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। देखिए ये प्रश्न क्या लिखा गया है, 32 और 40 का लघुत्तम समापवर्त्य जो होगा x के वर्ग से 9 कम, तो 32 और 40 का एलसीएम कोई आदमी बताएंगे तो रियल में जो इसका एलसीएम होगा, रियल में, रियल में इसका एलसीएम 32 और 40 का 160 होगा। लेकिन क्वेश्चन के अनुसार से इसका जो एलसीएम होगा x के वर्ग से 9 कम, यानी कि x के वर्ग से 9 कम कहने का मतलब कि x स्क्वायर में से 9 कम कर देंगे तो एलसीएम आ जाता। तो यह भी एलसीएम है और रियल में भी एलसीएम आपको पता है। माइनस नौ को उधर ले जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं। तो एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर आ जाएगा, माइनस जाकर उधर प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ से सबको पता है कि स्क्वायर हटाते हैं तो रूट अंडर लगाते हैं और इसके मतलब आप 13 लिखते हैं, तो 13 का स्क्वायर यानी कि ये करेक्ट है। इसको आप मुजबाने में बना सकते हैं। मतलब कैसे मुजबाने बनाते कि 32 और 40 का जो एलसीएम है वो 160 होगा और किसी के स्क्वायर से 9 कम है तो किसके स्क्वायर करके 9 कम करेंगे तो ये आएगा, सॉरी 160 आएगा। तो ऑटोमेटिक आप सबको स्क्वायर करके 9 कम करेंगे तो डी ही आंसर आएगा। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न आपको देखने में लगेगा भयंकर, लेकिन डियर जो आप सोच रहे हैं उतना भयंकर ये सवाल है नहीं। तो इजी प्रश्न कैसे बनाएंगे, देखिए तरीका को समझिए कैसे बनाया जाता है। मेरा मकसद ये नहीं कि हम आपको सिर्फ हल बता दें और आंसर बता दें, मेरा मकसद है कि आप मेथड सीखिए कैसे बनाया जाता है। आप अगर मेथड सीख लेंगे तो बहुत सारे प्रश्न कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको हम सिर्फ आंसर बता देंगे तो बहुत सारे प्रश्न आप नहीं कर सकते हैं ना। देखिए तो आप बताइए मेरा विचार कैसा है। क्या लिखा गया है, करुण ने वरुण से बारह हजार रुपया लिया और तरुण से पंद्रह हजार समान वार्षिक साधारण ब्याज दर पर दो वर्ष के लिए उधार लिया। यदि करण, यहाँ पे करण नहीं होना चाहिए, करुण वहां पे पढ़े तो यहाँ पे करुण ही होना चाहिए। यदि करुण ने दो वर्ष की अवधि के अंत में वरुण को सोलह सौ अस्सी रुपया ब्याज के तौर पे देता है तो दो वर्ष की अवधि के अंत में तरुण को कितना ब्याज देगा? कितना आसान सा सवाल है, बशर्ते आपको समझ में आना चाहिए कि लिखते कैसे, क्या क्या लिखना है, क्या छोड़ना है। तत्काल मैं सभी चीज को लिखकर बताता हूं ताकि आपको क्लियरली समझ में आए। यहाँ पे एक करुण नाम का आदमी है जो दो आदमी से कर्ज लेता है, एक तरुण से लेता है और एक वरुण से लेता है। यहाँ पे तरुण लिखते हैं और यहाँ पे वरुण लिखते हैं। बारह हजार वरुण से लेता है तो जो पैसा लिया उसको मूलधन बोलते हैं, यानी कि यहाँ पे जो मूलधन है वह वरुण दिया कितना, बारह हजार, और तरुण से लेता है मूलधन कितना, तरुण से लेता है पंद्रह हजार। ये सब बात आप माइंड मेकअप करके ही चलेंगे, डायरेक्ट बना लेंगे, लेकिन मैं लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। देखिए कुछ लोग को डायरेक्ट बनाने में समझ में आया था, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिनको दिक्कत होता है। तो मेरा ये काम नहीं कि किसी को भी समझ में नहीं है, मेरा काम है सभी को समझ में आना चाहिए। तो जिनको आता है वो धैर्य से रहे और घबराए नहीं, जिनको नहीं आता उनको सीखने दीजिए। आगे क्या लिखा गया है, समान वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर दर समान है, यानी कि दर जितना यहाँ पे रहेगा, दर मान लेते हैं कि यहाँ पे एक्स परसेंट है तो दर यहाँ भी एक्स परसेंट ही रहेगा, दर दोनों जगह सेम है। दो वर्षों के लिए अवधि दो वर्ष दिया गया है, यानी कि समय की बात किया जाए तो समय दो साल का है और यहाँ भी समय दो साल का है। ये सब बात आप लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते चाहे तो। और दो वर्ष के अंत में, दो वर्ष के अंत में वरुण को सोलह सौ अस्सी ब्याज दिया। यदि करुण ने दो वर्ष की अवधि के अंत में वरुण को सोलह सौ अस्सी दिया तो वरुण से यह बारह सौ रुपया लिया, सॉरी बारह हजार, और ब्याज दिया सोलह सौ अस्सी रुपया, तो कितना परसेंट पर दिया आराम से आप निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है जो दर बराबर होता है, दर, वह दर बराबर कितना होता है, फॉर्मूला आपको पता है ना, दर बराबर जो ब्याज देता है, जैसे यहाँ पे जो सिंपल इंटरेस्ट ब्याज मिला सोलह सौ अस्सी, इसको लिखिए, और आपको दर के बारे में पता होना चाहिए कि दर बराबर जो फॉर्मूला होता है ब्याज गुने एक सौ, यानी कि सोलह सौ अस्सी गुने में एक सौ, और बटा में बच गया आपके पास मूलधन और समय, क्योंकि दर तो आप निकाल ही रहे हैं, तो मूलधन लिखिएगा बारह हजार और गुने लिखिएगा समय दो, इस सबको कैंसिल करेंगे आप तो डबल जीरो से ये ट्रिपल जीरो ऐसे गायब हो जाएगा, और बारह के पहाड़ा में बारह कम बारह, बारह चौक अड़तालीस और दो के पहाड़ा में सात, यानी कि आपको रेट पता चला सात परसेंट का। बस इतना ही काम करना था, मेन काम। रेट आप सात परसेंट जैसे ही निकाल लिए उसके बाद समस्या समाप्त है। यहाँ भी रेट सात परसेंट का ही होगा। सोचिए पंद्रह हजार रुपया के सात परसेंट ब्याज से दो साल का ब्याज कितना होगा? तो सात परसेंट के हिसाब से अगर टोटल ब्याज परसेंटेज में देखें तो सात दूना चौदह परसेंट ब्याज देना पड़ेगा। रुपया कितना लिया है? पंद्रह हजार का। तो सबको पता है कि पंद्रह हजार का जो चौदह परसेंट हम ऐसे निकालते हैं ना, इसका मतलब जो निकल के आएगा डियर, इसका मतलब आ जाएगा आपको इक्कीस सौ, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट। क्या दिक्कत है इसमें? नहीं है समझ में? बात क्लियर है? लाइव क्लास नहीं तो मैं आप लोगों से और बढ़िया से पूछता और मैं पूछता कि क्या दिक्कत है क्या नहीं दिक्कत है, बताइए, कहाँ पे बताएं कहाँ पे छूट गया, बहुत सारे बात है। लेकिन उम्मीद है कि जितना मैं अपने तरफ से बताया हूँ उतना मैं आपको समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत तो नहीं? ज्यादा दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट में बता देंगे और विशेष के लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दिया गया है, व्हाट्सएप आप कर लेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ डियर। तो अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्या लिखा गया है? एक शहर की वर्तमान जनसंख्या एक लाख पच्चीस हजार है। यदि जनसंख्या प्रत्येक साल दो परसेंट ही बढ़ेगा तो तीन वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगा? कैसे बनाएंगे देखिए, बनाने का ऐसे बहुत सारा तरीका है। आप एक तरीका यह भी जानते होंगे कि जनसंख्या एक लाख पच्चीस हजार है और प्रत्येक साल दो परसेंट बढ़ता है तो दो परसेंट को आप सौ था एक सौ दो कर देंगे और ऐसा ऐसा कितना बार हो रहा है, तीन साल तक बढ़ेगा तो इतना को आप तीन बार लिखेंगे और यहां से आप हल करके आप आंसर को ले आएंगे। लेकिन इसी बात को हम डायरेक्ट कैसे लाएंगे, इससे पहले इसको हम हल करके बताए थे ना, तो कहेगा सर ये हल करने में दिक्कत है क्या? ये डबल जीरो से इसको काट लेंगे, वन जीरो से ये कट जाएगा, पच्चीस के पारा में पच्चीस सौ के सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पाँच गुना दस, दो के पहाड़ा में इक्यावन काट लेंगे और दो के पहाड़ा में दो, दो के पहाड़ा में इक्यावन और दो के पहाड़ा में इक्यावन कट जाएगा। यहाँ से आपको फाइनल इक्यावन गुने इक्यावन बचेगा। तो यहाँ से भी आप आंसर निकालेंगे, इस सबको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो इकाई अंक एक गुने एक गुने एक ही आएगा। तो ऑप्शन में इकाई अंक डिफरेंट डिफरेंट है तो ज्यादा गुना करने का कोई जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट आंसर मारिए तेरह हजार एक लाख बत्तीस हजार छह सौ इक्यावन। ये था आपका बेसिक तरीका। अगर आप ट्रिक की सहायता से जाएंगे, परसेंटेज की सहायता से जाएंगे तो ऐसे बनाएंगे, दो परसेंट बढ़ रहा है तो दो परसेंट का मतलब डियर आपको पता होना चाहिए कि दो परसेंट का मतलब क्या होता है। दो परसेंट का मतलब कि दो बटे एक सौ लिखते हैं और दो बटे एक सौ आ गया तो दो एक कम दो, दो से काट सकते हैं पचास, यानी कि एक बटे पचास। इतना काम यदि आप कैलकुलेट माइंड में कर लेते हैं और यहाँ जनसंख्या बढ़ता है तो एक ऊपर में जोड़ देते हैं, यानी कि यहाँ पे इनिशियल यहाँ पे फाइनल, ये शुरुआत का और वो अंत का। शुरुआत का जनसंख्या नीचे वाला लेते हैं और बढ़ रहा है जनसंख्या तो ऊपर वाला जोड़ के अंत के लेंगे। और यह सिर्फ एक साल के लिए हुआ है, लेकिन ऐसा ऐसा तो तीन बार हो रहा है ना, तो तीन बार हो रहा है तो तीन का क्यूब कर लेंगे बस।
आप क्यूब करेंगे तो 50 का क्यूब करने से आपको कोई दिक्कत है क्या? पांच का क्यूब करके आप पच्चीस पच्चीस पर तीन जीरो बैठा देंगे। अब इतना ही जनसंख्या प्रारंभ में था, तो जब इसको क्यूब किए तो इतना ही जनसंख्या प्रारंभ में था, तो इसका भी क्यूब करेंगे इक्यावन गुने इक्यावन, तो यही आपका आंसर होगा। तो ये डायरेक्ट आप प्राप्त कर सकते हैं और आंसर आप मार सकते थे ऑप्शन ए करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं। उम्मीद है बात समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और डियर अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने है। देखिए ये जो सवाल पूछा गया आपके एग्जाम में, निम्नलिखित में से कौन सा अनुपात सबसे बड़ा है, यह डेसिमल एंड फ्रैक्शन का क्वेश्चन है, लेकिन इसको अनुपात में पूछा गया क्योंकि फ्रैक्शन को हम अनुपात में लिख सकते हैं और इसी को मॉडिफाई करके ये पूछा है। तो घबराना नहीं, कैसे बनाते देखिए। सबसे बड़ा अनुपात आपको बचाना है, बताना है। तो सभी आदमी को एक बात पता होगा कि जब अनुपात में कोई चीज लिखा हुआ रहता है तो उसको हम बटा में भी लिख सकते हैं, यानी कि दो अनुपात पांच है डियर, तो दो बटा पांच लिखे, कोई दिक्कत, अनुपात को बटा में लिख सकते हैं। एक अनुपात दो है तो एक बटा दो लिख सकते हैं। लाइव क्लास रहता तो और ज्यादा मजा आता। तो आप लोग का यदि डिमांड बढ़ेगा तो डियर इसी टाइम में लाइव क्लास आ जाएगा, डोंट वरी। और इसके साथ साथ ट्वेल्थ लेवल का भी प्यार बढ़ेगा तो ट्वेल्थ लेवल का भी आएगा, Maths एंटीबायोटिक और ग्रेजुएशन लेवल का रीजनिंग भी आएगा। और रीजनिंग तो ऐसे मैं आपको पढ़ाऊंगा ना, इससे आप सोच भी नहीं सकते हैं। ऐसा हम सोचे कि हम सिर्फ आपको मैथ्स ही पढ़ा सकते हैं, मैथ्स और रीजनिंग उतना ही बेटर पढ़ा सकता हूँ जितना कि हम सोच सकते हैं, मतलब आप सोच नहीं सकते हैं, ठीक है, सिर्फ हम सोच सकते हैं कि हम आपको कितना बेटर से पढ़ाएंगे। और ये भी मत कहे कि हमको समझ में नहीं आएगा, गारंटी हम लेते हैं, हम पढ़ाएंगे और आपको समझ में नहीं आएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है। समझ में आएगा, जरूर आएगा समझ में। एक बटा दो लिख दिए, आठ अनुपात पंद्रह को आप आठ बटा पंद्रह भी लिख सकते हैं, और लास्ट में तीन अनुपात पांच है, तीन बटा पांच, कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब यहां से सबसे बड़ा आपको पता करना, क्रॉस मल्टीप्लाई सबसे आसान मेथड यहाँ पे रहेगा। दो दूना चार करेंगे और पांच एकम पांच करेंगे, ये दोनों में से ये बड़ा है। अब ये दोनों में फैसला हो गया कि यह बड़ा है तो ये छोटका से कोई लेना देना नहीं है। जब छोटका से लेना देना नहीं है तो इसको आप चाहे तो मिटा सकते हैं, अगर आपको मर्जी नहीं है तो नहीं मिटाइए। आप सिर्फ क्या कीजिए कि अब इस पांच को मिटा दीजिए, अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए, पांच एकम पांच, आठ दूना सोलह। अब इधर देखेंगे तो यह बड़ा है, तो इधर आप भूल जाइए, इसको आप भूल जाइए। अब ये बड़ा आ गया, अब ये दोनों में फैसला कर लेते तो इसको मिटाना पड़ेगा। और आठ पच्चीस गुना करके होता है चालीस और पंद्रह तेईस होता है डियर पैंतालीस। ये दोनों में ये बड़ा है, ये बड़ा होने का मतलब हुआ कि ये बड़ा हुआ, इसका मतलब तीन अनुपात पांच। ये था क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड। आप चाहे तो डिवाइड मेथड से बनाएंगे तो वही आंसर आएगा सेम टू सेम। अगर आपको डिवाइड मेथड आता है तो डिवाइड भी कर सकते हैं। दो बटे पांच डिवाइड करेंगे तो पांच सौ के बीस, यानी कैसे आएगा, मुजबानी डिवाइड करना ना चाहिए। अगर आपको मुजबानी डिवाइड करने में दिक्कत है तो बताइएगा, सबका समाधान है मेरे पास।
दो अनुपात आठ है, सॉरी यहाँ पे एक अनुपात दो है तो एक बटा दो करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आता है। उसके बाद आपको था आठ बटे पंद्रह, डिवाइड करेंगे जीरो पॉइंट पंद्रह पचे पचहत्तर और बच गया पाँच जीरो पंद्रह तीन पैंतालीस और थ्री बाई फाइव है, जीरो पॉइंट सिक्स जीरो आएगा। जब डिवाइड करके देखेंगे तो फाइनली यही बार आपको मिलेगा, यानी कि यही ऑप्शन सही है, बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न ये रहा। देखने के बाद आपको दिमाग खराब हो गया कि सर कितना बड़ा लिखा गया, लेकिन नहीं, घबराइए नहीं, बारह लिखा गया है लेकिन सबका सोल्यूशन छोटा है, बशर्ते आपको समझने का जरूरत है। जब आप देखने से घबरा जाएंगे तो क्या लड़ाई करेंगे, पहले आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। दुनिया में कोई भी चीज भारी नहीं होता है, बशर्ते हमारे मन का जो डर होता है ना वो भारी रहता है। और आप उसको बढ़िया सीखते हैं करते हैं तो सब चीज ईजी है। ऐसा कोई चीज है जो भारी है? और अगर भारी होता है तो दुनिया में कोई उसको नहीं करता। सब चीज ईजी है, बशर्ते करने का आपके पास धीरज होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए तो कर लेंगे। कहा है कि वही काम को कोई ना कोई करता है इस दुनिया में, जब करता है तो पॉसिबल है, भारी कुछ नहीं है, सीधा बस ये समझिए, ठीक ना। और यहाँ से समझते हुए चलिए तो गारंटी कि आप आने वाले समय में अगर हम थर्टी Dose आपको करा दिए ना, ऐसे Dose ये लगातार चलेगा, और आप तीस Dose ले लिए ना तो दस माह के Maths में ऐसा सुधार आएगा ना कंपटीशन लेवल में, यदि आप कहीं से बेसिक कर लिए होंगे तब तो मत नाम लीजिए, बहुत सुधार आएगा। सारे टाइप आप जान जाएंगे कि लेटेस्ट में कितने टाइप पूछे जाते हैं। अमन, राम और कपिल एक कार्य को क्रमशः अड़सठ, इक्यावन और सत्रह दिन में पूरा कर सकता है। यदि वे बारी बारी से एक एक दिन करके इस प्रकार कार्य करते हैं कि अमन पहला दिन आएगा, राम दूसरा दिन है और कपिल तीसरा दिन आता है, और इसी प्रकार से काम चलते रहता है। तो ये पूरे काम का जो काम रहेगा उसका पचास परसेंट काम कितना दिन में ये सब करके समाप्त कर देगा, लगभग मैं आपको बताना है, तो घबराइए नहीं। देखिए करना क्या होता है, ये अमन लिखिए और ये राम लिखिए और ये कपिल लिखिए, इसका दिन लिखिए तो ये अड़सठ दिन में करेगा, इक्यावन दिन में करेगा और ये सत्रह दिन में। काम के बारे में पता नहीं होता है तो आपको पता होना चाहिए कि काम निकालने के लिए टोटल वर्क निकालते हैं, यानी कि इसका एलसीएम निकालते हैं, और सबका एलसीएम डेढ़ होता है दो सौ चार। अब क्या करते हैं कि पूरे काम में अड़सठ से डिवाइड करेंगे, तीन मरतबे कटेगा, यह इसकी क्षमता कहलाएगा। दो सौ चार में इक्यावन से डिवाइड करते हैं तो यह चार कटता है, और दो सौ चार में सत्रह से डिवाइड करेंगे ना तो यह कटेगा बारह मरतबे, यानी कि यह इस सब का क्षमता आ गया। अब बारी बारी से काम हो रहा है, यानी कि अगर पहला दिन की बात किया जाए, फर्स्ट दिन अमन आएगा, अगर सेकेंड दिन का बात किया जाए तो राम आएगा, और थर्ड दिन का बात किया जाए तो थर्ड दिन का बात किया जाए तो कपिल आता है। समझते हुए चलता है, इसे लिखने का जरूरत है नहीं। फिर चौथा दिन अगर देखेंगे तो चौथा दिन फिर से अमन आएगा। अब आप सभी को एक बात पता होना चाहिए, जब काम रिपीट हो जाता है उसको छोड़ देते हैं। जहां तक काम रिपीट नहीं हुआ है, जितना आदि में वहां तक काम एक एक कर, कर लिया तो कर लिया। इस सबको हम बोलते हैं एक शिफ्ट। और एक शिफ्ट में देखेंगे तो अमन पहला दिन आएगा तो तीन काम करके चला जाएगा। ये कितना काम करेगा? तीन काम करेगा। दूसरा दिन फिर बी आएगा या सॉरी आर आएगा यानी कि राम, तो ये चार काम करेगा। यहाँ पे आम मत समझिए कि आम लिखा गया, ये तीन का तीन काम है, आम मत समझिए। और ये तीसरा दिन कपिल आएगा तो यह बारह काम करके जाएगा। और इस प्रकार से काम चलते हुए रहेगा। तो सोचिए कि अगर एक शिफ्ट का हम बात करें तो बारह चार सोलह और तीन उन्नीस, तीन दिन में उन्नीस काम हो गया। लेकिन काम आपको जो काम दिया गया है ना उसका मात्र पचास परसेंट काम करना है। तो इसका पचास परसेंट काम कितना होगा? सबको पता है पचास परसेंट का मतलब आधा होता है। तो दो सौ चार का आधा यानी कि एक सौ दो काम आपको कंप्लीट करवाना है। अब एक सौ दो काम कंप्लीट करवाना है और चार बारह सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस काम तीन दिन में हो रहा है। तो करते क्या है आप? करते हैं कि इस उन्नीस में जितना काम है उसमें डिवाइड कीजिए डियर आप उन्नीस से। उन्नीस से डिवाइड करने का क्या मतलब है? उन्नीस काम रहता तो तीन दिन में समाप्त, अड़तीस काम रहता तो छह दिन में समाप्त। तो यहाँ अड़तीस लिखते हैं, उन्नीस दूना अड़तीस, तो यहाँ पे दो आता है उसको तीन से मल्टीप्लाई करना होता है क्योंकि एक शिफ्ट में तीन दिन हुआ है। तो यहाँ डिवाइड करेंगे तो उन्नीस पच्चीस पंचानवे काम अगर रहता तो पांच शिफ्ट काम होता और काम बच जाता सात काम शेष। तो पांच शिफ्ट हुआ तो ये पांच शिफ्ट कहने का मतलब ऐसा ऐसा पांच बार होगा। एक बार में तीन दिन हुआ तो पांच बार हुआ है तो पांच तिहाई कितना दिन? पंद्रह दिन। और इस पंद्रह दिन में काम कितना कंप्लीट होगा? उन्नीस पचे पंचानवे, यानी कि पंचानवे काम आपने कर दिया। पंद्रह दिन में आपने पंचानवे काम किया। अब सोलहवा दिन फिर से अमन आएगा। देखिए डिटेल्स समझा रहे हैं, घबराइए नहीं। सोलहवा दिन अमन आ रहा है तो जैसे ही सोलहवा दिन अमन आएगा तो यह अमन का कार्य क्षमता कितना है? तीन है। तो पंचानवे से काम अंठानवे हो जाएगा काम। फिर सत्रहवा दिन कौन आएगा? सत्रहवा दिन फिर से राम आएगा और फिर वह चार काम करेगा तो अंठानवे और चार कितना हो जाएगा? एक सौ दो काम हो जाएगा। यानी कि सत्रहवा दिन काम कंप्लीट। लेकिन इस प्रश्न में जो पूछा गया था सेम टू सेम ऐसे ही प्रश्न था पचास परसेंट कार्य होने में लगभग कितना दिन लगेगा, तो लगभग क्या, यहाँ तो करेक्ट सत्रह दिन निकल रहा है, तो सत्रह दिन आपका सही जवाब होगा, जो कि किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है। और जब प्रश्न गलत पूछा जाता है तो उसका नंबर सबको मिलता है, इसके लिए घबराना आपको नहीं है। तो कहीं ना कहीं इसमें सत्रह दिया जाना चाहिए था, तो इसका आंसर हो जाएगा डियर सत्रह दिन। कोई भी ऑप्शन में आप रख सकते हैं। उम्मीद है बात समझ गए होंगे। चलिए तो बढ़ते हैं डियर अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। विशेष दिक्कत के लिए नंबर डिस्क्रिप्शन में पूछ लीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, ठीक है, डाउट पूछने के लिए। क्या लिखा गया है साथ में, एक परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए कुल अंकों में से अड़तालीस परसेंट, माने एक परीक्षा उत्तीर्ण करना है, सिर्फ पास करना है तो अड़तालीस परसेंट आप ले आइए, कोई दिक्कत नहीं है, पास। और विशेष योग्यता के साथ प्रथम श्रेणी से पास करने के लिए अस्सी परसेंट अंक लाना पड़ेगा। लेकिन एक विद्यार्थी है चार आठ सौ सत्रह नंबर प्राप्त कर लिया, लेकिन वो बेचारा फेल कर गया, और फेल जो कर गया वो कितना अंक से कर गया, सैतालीस अंक से। इसका मतलब सैतालीस अंक और आता, सोचिए तो पास कर जाता। तो बताना है कि प्रथम श्रेणी से अगर पास किसी को करना है तो कितना अंक लाना पड़ेगा। अब सीधा सीधा यहां समझिए कि पास बराबर पास इसमें चलेगा, तो पास बराबर पास क्या होता है, पास परसेंटेज में कितना है, तो पास मार्क्स परसेंटेज में अड़तालीस परसेंट पर यह पास कर जाता है, लेकिन अंक में कितना पे पास है। तो लड़का अगर आठ सौ सत्रह लाया और फेल कर गया सैंतालीस से, तो आठ सौ सत्रह में सैंतालीस को जोड़ना पड़ेगा तभी तो वह पास करेगा। तो आठ सौ सत्रह में सैंतालीस को जोड़ेंगे तो आठ सौ चौंसठ आएगा, यानी कि आठ सौ चौंसठ उसको लाना चाहिए था पास करने के लिए। लेकिन हमें अस्सी परसेंट से पास करना है ना, तो अड़तालीस परसेंट का मान आठ सौ चौंसठ, तो अस्सी परसेंट का मान कितना आ जाएगा, आठ सौ चौंसठ बटा में अड़तालीस परसेंट और गुने में अस्सी परसेंट। इतना बात यदि आप समझते हैं तो परसेंटेज से परसेंटेज को ऐसे ही उड़ा दीजिएगा। और सोलह के पहाड़ा में तीन, सोलह के पहाड़ा में पांच काटेगा, तीन के पहाड़ा में तीन दूना छः, तीन अट्ठे चौबीस, ऐसे कटेगा। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ पच्चीस चालीस हासिल चार, आठ पच्चीस चालीस और चार चौवालीस हासिल चार, पांच दूना दस और चार चौदह, यानी कि चौदह सौ चालीस जो कि ऑप्शन सी में दिया गया। क्या दिक्कत है, नहीं बनेगा, गजीब इंसान है। बताइएगा, जरूर बताइएगा, व्हाट्सएप कीजिएगा, ठीक ना। व्हाट्सएप नंबर यदि आपको नहीं मिला तो लिखिए तिहत्तर दो सौ बीस पच्चीस सात सौ सत्ताईस, ठीक है, व्हाट्सएप कर लेंगे। उम्मीद जरूर रखेंगे रिप्लाई का, मैं रिप्लाई आपको करूंगा। ऐसा कोई टीचर नहीं जो आपको रिप्लाई करेगा व्हाट्सएप पे। अगर आपको ज़्यादा दिक्कत कभी कभी होगा ना तो मैं आपको व्हाट्सएप पे वीडियो कॉलिंग के माध्यम से समझाऊंगा, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए भाई साहब। और ऐसा यूट्यूब पे कोई भी टीचर नहीं है जो आपको समझा सके। देखिए आज आप अगर बोलेंगे तो मैं कल भी आपको कॉल करूंगा, शाम तक भी कर लूंगा जब समय मिलेगा, लेकिन ऐसा कोई टीचर यूट्यूब पे नहीं है जो आपको ना डाउट व्हाट्सएप के माध्यम से सोल्व कर दे, ऐसा कोई नहीं। आप खोज के देख लीजिएगा। आइए नेक्स्ट क्या लिखा गया है, P comma Q comma R, P Q और आर लिखा गया है, मिलकर किसी कार्य को छप्पन दिन में समाप्त, और P और Q मिलकर उस कार्य का एक चौथाई कार्य कर सकते हैं जितना कार्य R अकेला करेगा। तो P और Q अगर मिलकर उस कार्य को पूरा करना चाहे तो कितना दिन में करेगा। सबसे पहला बात ऊपर जो इंफॉर्मेशन लिखा गया उसको लिखिए कि अगर ये सब मिलता है P और Q और R तो छप्पन दिन में काम समाप्त कर देगा। कितना दिन में डियर? छप्पन दिन में, घबराएंगे नहीं बिल्कुल, छप्पन दिन में कर देगा। अच्छा, उसके बाद बोला गया है कि P और Q मिलकर उस कार्य का एक चौथाई भाग, देखिए P और Q मिलेगा और उस कार्य का एक चौथाई भाग जितना कार्य R अकेला करेगा, तो यहां पे R लिखते हैं, R जितना काम करता है उसका एक चौथाई P और Q करता है अकेला। इसका मतलब हुआ कि अगर R को हम चार काम दे दें, R को चार काम, तो R अगर अकेला चार काम करता है तो यही काम का एक चौथाई भाग ये करेगा, दोनों मिलकर, ये P और Q कोरिया, चार का एक चौथाई एक आएगा, एक काम ये करेगा। तो आप सभी को पता है कि जो जितना काम करता है उसका क्षमता उतना ही रहता है। अगर आप 10 किलो अपने माथा पे वजन उठा लिए हैं और आपका भाई अगर 50 किलो उठा लिया तो आपका भाई का क्षमता ज्यादा है, आपका क्षमता कम है। यदि आप 50 किलो उठा लिया, आपका भाई अगर 2 किलो उठाया है तो आपके भाई का क्षमता बहुत कम है आपसे। तो जो जितना काम करेगा क्षमता उसका उतना ही ज्यादा। तो आर चार काम कर रहा है तो जो काम का रेशियो होगा वही क्षमता का भी रेशियो होता है। क्षमता का रेशियो एक अनुपात चार हो गया। अब देखिए पी क्यू और आर मिल जाएगा तो जो तीनों मिल जाएगा तो दोनों का क्षमता एक है और आर का क्षमता चार है, तो सबका क्षमता हो गया पांच। पांच क्षमता से अगर छप्पन दिन तक काम करे, मान लेते हैं कि पांच क्षमता मतलब पांच काम डेली छप्पन दिन तक करेगा, तो पांच गुने छप्पन बराबर दो सौ अस्सी काम आ जाएगा। ये आपका टोटल काम आ गया। अब इस टोटल काम को अगर पी क्यू को करने के लिए दे दिया जाए, पी क्यू को करने के लिए दे दिया जाए 280 काम, और यह क्षमता इस दोनों का एक है कोरिया का, तो एक काम ही डेली करेगा तो लगा देगा 280 दिन, यानी कि बोलेंगे सर ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो SELECTION POST में कुछ हाई लेवल प्रश्न आते हैं।
आप जितने भी Dose में देखिएगा SELECTION POST का क्वेश्चन थोड़ा नॉर्मल से हार्ड रहता है। तो ये सबको देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि किस एग्जाम में 10th level में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, आप किस लेवल की तैयारी करते हैं, किस एग्जाम की तैयारी करते हैं, उस लेवल की आप तैयारी कीजिए, बहुत HELPFULL मिलेगा। आप कंटिन्यू सीरीज को जारी रखिए बस देखने में। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन डियर ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन लिखा गया है, यदि एक घन के विकर्ण की लंबाई सोलह रूट तीन सेंटीमीटर है तो इसके पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको बताना है स्क्वायर सेंटीमीटर में। बहुत आसान क्वेश्चन है। घन का मतलब आपको पता होना चाहिए। घन का मतलब क्या होता है डियर? घन का मतलब जो होता है जिसका सभी भुजा आपस में बराबर हो उसको हम बोलते हैं घन, जिसको हम ऐसे बनाएंगे। पता है ना आपको ये बात कि नहीं पता है? घन के बारे में आपको पता है कि नहीं है? जिसका सभी भुजा, जैसे छक्का में लूडो आता है सो। और यहाँ पे दिया क्या गया है कि उसका विकर्ण की लंबाई सोलह रूट तीन सेंटीमीटर है। विकर्ण किसको बोलते हैं? इस कोना से लेकर इस कोना तक के जब हम मिलाएंगे तो इसको हम बोलते हैं विकर्ण। तो विकर्ण का जो फॉर्मूला होता है आपको पता होना चाहिए। घन के जो विकर्ण होता है उसका फॉर्मूला होता है भुजा गुणे रूट तीन, भुजा गुणे रूट तीन। ये भुजा थोड़ा मैं स्टाइलिश लिख दें, भुजा गुणे रूट तीन। लेकिन यहाँ पे आपको विकर्ण दिया गया है सोलह रूट तीन, तो दोनों को आप बराबर कर देंगे तो सोलह रूट तीन बराबर भुजा गुणे रूट तीन। तो यहां से जब आप देखेंगे तो रूट तीन से रूट तीन गायब हो जाएगा, तो भुजा का मान आपको कितना बचेगा डियर? भुजा का मान बचेगा सोलह। आपको पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब टोटल क्षेत्रफल होता है, लेकिन संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब होता है जमीन और आकाश को छोड़ दीजिए, बाकी जो चारों तरफ बचता है उसका क्षेत्रफल। सोचिए अगर ऐसा कमरा हो, आपका रूम हो, तो ऊपर का फर्श, ऊपर का छत और नीचे का फर्श छोड़ देंगे तो चारों तरफ का निकालेंगे। अब ऐसा मकान होगा तो इसका जो दीवार होगा वह स्क्वायर वर्ग के टाइप का होता है, क्योंकि घन है तो सभी भुजा आपस में बराबर होगा तो वर्ग के टाइप का बनेगा। और आपको पता है कि C S A, C S A का मतलब curve surface area, curve surface area वही पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल हुआ। तो ऐसा ऐसा चारों दीवार का निकालना है तो चार गुने एक दीवार का आ जाएगा भुजा के होल स्क्वायर, तो यानी कि सोलह का स्क्वायर। इस सबको हल करेंगे आप तो चार गुने डेढ़ दो सौ छप्पन मतलब कितना होता है एक हजार चौबीस, यानी कि ऑप्शन एक और एक कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। आरआरबी GROUP-D में पूछा गया था इस बार, क्या लिखा गया है यहाँ पे? लगता है गलत डेट लिख दिया गया है क्या, 2022 शिफ्ट 3 सही है, शायद सितंबर में एग्जाम हुआ था, जो भी हो, लेकिन यह GROUP-D में पूछा गया। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 33 से पूर्णतः विभाजित है? अब बोलेगा सर जी हम तो 2 4 6 8 10 12 यहां तक सीखे ना, 11 तक 12 तक सीखे कि डिवाइड किससे करना है, कैसे करना है, लेकिन इतना बड़ा तो हम नहीं सीखे, तो जरूरत भी नहीं कि सभी का डिवाइड मेथड आपको सीखना ही पड़ेगा। करना क्या है कि जो संख्या लिखा गया है ना, तिहत्तर दो सौ पाँच है या पच्चीस जीरो अस्सी है, ये सब संख्या है, इसमें 33 से डिवाइड करना है। तो 33 से आप डिवाइड नहीं करके डियर 33 का गुणनखंड कीजिएगा तो तीन गुने ग्यारह से कर सकते हैं। तो सब में आप तीन गुने ग्यारह से डिवाइड कर दीजिए, अगर दोनों से एक ही साथ डिवाइड हो जाता है तो उसका मतलब हुआ कि 33 से डिवाइड हो जाएगा। कैसे करके देखिए, जब आप करेंगे तो 3 से लगेगा कि नहीं लगेगा इसकी पहले जांच करते हैं। तो सात आठ तीन दस आठ दो बारह, बारह पाँच सत्रह, जोड़ के 17 आएगा और 3 से डिवाइड लगाएंगे तो यही नहीं लगेगा, यानी कि यह ऑप्शन फ्लॉप कर गया। अब बी ऑप्शन में जाएंगे, 3 से लगाएंगे तो पाँच आठ दो सात आठ पंद्रह, तीन से लग जाता है, तो इस पूरे में 3 से लग जाएगा। 3 से लगाएंगे तो तीन अट्ठे चौबीस बच गया कितना, एक जीरो तीन चार नौ तीन छह अठारह, ये कट गया। अब इसमें 11 से डिवाइड करके देखेंगे, इसके बाद आप 11 के पहाड़ा में पढ़ेंगे तो ग्यारह छह छिहत्तर, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सॉरी ग्यारह छह छियासठ ना होता है, ग्यारह सत्ते सतहत्तर बच गया छः, छः पर छः, यानी कि ग्यारह छह छियासठ, ये कट गया। जब यह 3 और 11 दोनों से कट गया यानी कि 33 से कट जाएगा, जो कि ऑप्शन बी में ही आपका आंसर मिल गया। आगे जांचेंगे तो कोई सी और डी फेल कर जाएगा, उम्मीद ही कर लेंगे, कोई भारी प्रश्न नहीं है। चलिए आगे देखिए ग्यारहवां, बोला गया कि यदि संख्या इतना इतना के प्रत्येक विषम अंक में एक जोड़ देंगे और प्रत्येक सम अंक में से दो घटा देंगे तो इस प्रकार बनी नई संख्या जो होगा बाएं से तीसरा और दाहिना से दूसरा अंकों का योगफल क्या होगा। तो क्या इस प्रकार के प्रश्न करने के लिए हमको सब में एक और दो घटाना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा? नहीं, जो जरूरत का है उसी में करेंगे। कहने का मतलब है कि ये अगर संख्या लिखा गया है कितना है आपको छप्पन तेरह चौहत्तर छब्बीस अठहत्तर, ये लेफ्ट है और ये राइट है। कंडीशन है कि विषम अंक में एक जोड़ना है और सम में दो घटाना है, विषम में एक जोड़ना है, सम में दो घटाना है, और आगे जोड़ना किसको है आपको, इस प्रकार बनी नई संख्या में बाएं से तीसरा यानी कि लेफ्ट से तीसरा जाएंगे तो ये आ गया, और दाएं से दूसरे अंक तो ये आ गया। अब यह दोनों विषम अंक हैं और विषम में एक जोड़ना पड़ता है, एक का एक ही हो जाता दो नया में और सात एक आठ हो जाता है। ये दोनों का योगफल पूछा है तो बोलेंगे दस, कर लेंगे। देखिए इतना बड़ा लिखा गया प्रश्न है लेकिन बनाना बिल्कुल इजी है। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है, सौ विद्यार्थियों की एक कक्षा में चौबीस विद्यार्थी शर्मिष्ठा से अधिक अंक प्राप्त करते हैं, जैसे एक सौ विद्यार्थी है, अब एग्जाम देगा तो कोई ना कोई किसी से अधिक हुआ तो कोई ना कोई किसी से कम होगा। तो यहाँ पे कंपेयर किया गया शर्मिष्ठा से चौबीस ऐसे विद्यार्थी जो शर्मिष्ठा से अधिक अंक प्राप्त करते हैं, जबकि अठारह विद्यार्थी अमित से कम अंक प्राप्त करते हैं। तो कितने विद्यार्थी हैं जो शर्मिष्ठा से कम लेकिन अमित से ज्यादा? अब देखिए लिखने का तरीका, सौ विद्यार्थी टोटल स्टूडेंट की बात में बात किया जाए तो सौ स्टूडेंट हैं। ये शर्मिष्ठा लिखे, शर्मिष्ठा के बारे में देखिए एक सौ स्टूडेंट है और शर्मिष्ठा से चौबीस विद्यार्थी अधिक ला रहा है, तो कम कितना लाया, मतलब एक सौ विद्यार्थी में से चौबीस विद्यार्थी शर्मिष्ठा से आगे है, तो उससे नीचे कितने विद्यार्थी होगा? तो बोलेगा सर ये एक सौ में से चौबीस घटा दीजिए, तो बोलेगा छिहत्तर, लेकिन नहीं छिहत्तर नहीं, क्योंकि शर्मिष्ठा खुद की भी तो है, अपने आप से कोई कम कैसे हो सकता है या ज्यादा नहीं ना हो सकता है। तो चौबीस विद्यार्थी यदि उससे ज्यादा है, शर्मिष्ठा से अधिक है, अगर चौबीस शर्मिष्ठा से ऊपर है तो नीचे उसके छिहत्तर विद्यार्थी नहीं होगा, उसके नीचे पचहत्तर होगा, क्योंकि अपने को छोड़ देना है उसमें, तो पचहत्तर कम होगा, शर्मिष्ठा से पचहत्तर कम विद्यार्थी होगा। उसके बाद अमित से, अमित से यहां बोला गया कि अठारह विद्यार्थी अमित से कम है, मतलब एक सौ विद्यार्थी में अमित से देखा जाए तो अठारह विद्यार्थी कम है, तो ज्यादा कितना विद्यार्थी हो गया? तो बोलेगा सर जी बिरासी विद्यार्थी अमित से ज्यादा लाएगा, बिल्कुल नहीं, एक अमित खुद भी तो है, तो बिरासी नहीं होगा, उसमें अमित भी शामिल है, इसलिए वह इक्यासी ही कहलाएगा, एक कम, तो इक्यासी ज्यादा होगा अमित से।
अब अगर सभी स्टूडेंट के बारे में बात किया जाए, किसी प्रकार से स्टूडेंट को जोड़ेंगे तो फाइनली हमें 100 ही आना चाहिए। लेकिन अगर स्टूडेंट को जोड़ के 100 से अधिक आ जाता है, इसका मतलब है कि कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जो दोनों में शामिल होंगे, अमित के साथ भी और शर्मिष्ठा के भी साथ। तो ये दोनों को जब आप ऐड करेंगे कम और ज्यादा वाला, क्योंकि यहाँ पे शर्मिष्ठा से कम वाला को ऐड करना है और अमित से ज्यादा वाला को, अधिक वाला को ऐड करना है, तो जोड़ेंगे तो पांच आएगा छह और आठ सात पंद्रह। क्या एक सौ छप्पन विद्यार्थी आपके पास है? बिल्कुल नहीं है। आपके पास रियली में सौ विद्यार्थी है और जोड़ के एक सौ छप्पन आ गया है, तो क्या करेंगे, एक सौ छप्पन में से एक सौ घटा लेंगे, यही छप्पन ऐसे विद्यार्थी हैं जो दोनों में शामिल हैं। तो पूछा क्या गया है, कितने विद्यार्थी शर्मिष्ठा से कम लेकिन अमित से ज्यादा है, यानी कि यही छप्पन है जो इधर उधर कर रहा है, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट। उम्मीद है बात समझ गए होंगे। अगर आप नहीं समझोगे तो इस प्रकार के प्रश्न आपके अगले Dose में आते रहेंगे। विशेष दिक्कत होगा उसके लिए मोबाइल नंबर है, पूछ लीजिएगा, ठीक। और कोई दिक्कत है इसके अलावा कोई दिक्कत? और इसके अलावा कोई दिक्कत होगा तो मैं कहाँ तक समाधान करूंगा, हम तो मोदी है नहीं। लेकिन पढ़ाई लिखाई संबंधित मैथ रीजनिंग से संबंधित जो आपके पास समस्या है उसका समाधान हम कर सकते हैं। अगर आप लोगों का डिमांड रहा कि हो सकता है कि बहुत सारे लोग जो करते होंगे ना Dose वन Dose टू, तो उसमें क्या होगा कि बहुत सारे लोग बेसिक क्लास कहीं नहीं किए होंगे, तो आप सोचते हो कि सर जी आप अगर फाउंडेशन कोर्स करा देते, एक वैक्सीन हमको लगवा देते मैथ का ना, तो वैक्सीन का डर खत्म हो जाता। तो आप लोग की डिमांड पे हम जल्द ही लेकर आ रहे हैं Maths का एक वैक्सीनेशन कोर्स, जिसमें एक बार वैक्सीन आप लगवा लेंगे मैथ का तो गारंटी आपके अंदर से Maths का डर निकल जाएगा और आप किसी भी प्रश्न को आसान से बिना फॉर्मूला याद किए हुए बना सकते हैं। तो जल्द ही आएगा जब आप लोग का डिमांड रहेगा कि सर कोर्स लेकर आइए, और वह भी बहुत कम फी में, नॉर्मल फी में। फी जो होगा मेरे तरफ से एकदम नॉर्मल फी होगा। और हम ऐसे सोचे ना कि सभी लोग तो पाँच सौ निन्यानवे, छः सौ निन्यानवे, सात सौ, आठ सौ, एक हज़ार, बारह सौ, चौदह सौ, दो दो हज़ार तक फी लेते हैं मैथ पढ़ाने का। लेकिन मैं आपसे सिर्फ गुरु दक्षिणा के रूप में एक रुपया प्रतिदिन पे मैथ पढ़ाऊंगा। छः महीना में मैथ आपका खत्म कर दूंगा, यानी कि कुल मिला के आपको एक सौ अस्सी रुपया मात्र देना है और छः महीना में मैथ आपका पूर्णतः कंप्लीट, और उसकी वैलिडिटी जो रहेगी एक साल तक रहेगी बैच की, ताकि आप दोबारा भी देख सकते हैं। अगर डिमांड हैगा तो बताइएगा, ठीक है ना। तो हम स्टार्ट करेंगे क्लास को, जल्दी करेंगे, अप्रैल में ही क्लास को करेंगे। ऐसे बहुत सारे कॉल आया है कि सर ये Maths का एक बेसिक कोर्स लाइए, तो हम सोचे कि ज़्यादा का कोर्स नहीं लिया जाए। ज़्यादा पैसा रखने से क्या होता है कि सभी लोग धर फर आ जाते हैं, सर नहीं हम कर पाएंगे, सर ये हो जाएगा, सर वो हो जाएगा। लेकिन इस बार मैं अपना घाटा सहता हूँ, देखता हूँ कितने लोग इंटरेस्टेड हैं पढ़ने में, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे लाइट का, बिजली बिल का खर्चा, बहुत सारे खर्चा है जो काफ़ी ज़्यादा गिरते हैं। अगर आप लोग एक रुपया देंगे तो हो सकता है हमको जेबी से ही भरना पड़ सके। लेकिन चलिए मैंने वादा कर दिया कि एक रुपया प्रतिदिन पे छः महीना में खत्म, यानी कि एक सौ अस्सी में कोर्स आपको हम कंप्लीट करवा देंगे, तो करवा देंगे इस बार, ठीक ना। ये मेरा पहला फाउंडेशन कोर्स है, इसलिए मैं इतना ज़्यादा एक रुपया प्रतिदिन पे जोर दे रहा हूँ। नहीं तो आपको अगर यहाँ पे टोटल खर्चा दिया जाएगा ना तो कम से कम दो तीन रुपया प्रतिदिन देना पड़ेगा। लेकिन इस बार मैं घाटा सह लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। आप लोग का प्यार रहेगा तो थोड़ा बहुत घाटा होते रहता है।
और आप ही लोग जब अगला स्टूडेंट को दीजिएगा ना नया फाउंडेशन कोर्स वाले को, तो उसको आप दो रुपया में एडमिशन करवा दीजिएगा, दो रुपया प्रतिदिन में, तीन सौ साठ में। चलिए तो हम ज़्यादा बात नहीं बोलेंगे तो बोलेगा सर जी बुलक कर है। देखिए क्या लिखा गया है कि बावन सौ रुपये की धनराशि पर छह प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्षों का साधारण ब्याज कितना हुआ। कितना आसान प्रश्न है, साधारण ब्याज का साधारण क्वेश्चन है और यह पूछा गया CRPF constable में और यह कारपेंटर पद के लिए पूछा गया था। अब साधारण ब्याज की दर कि, किसको निकालने नहीं आता है। मूलधन की बात यानी कि प्रिंसिपल की बात किया जाए तो यहाँ पे बावन सौ दिया गया है ना, और रेट की बात किया जाए तो छह परसेंट दिया गया है और टाइम आपको दो साल दिया गया है। तो कुछ करना थोड़ी है, अगर आपको फार्मूला पता नहीं तो नहीं मानिए ना। छह परसेंट और दो साल तक मिलेगा तो छह गुने दो, टोटल ब्याज आपको बारह परसेंट मिला। बारह परसेंट किसका मिलता है डियर, जो प्रिंसिपल आता है, यानी कि बावन सौ का आप बारह परसेंट निकालेंगे तो बारह बटे एक सौ करते हैं और इसी को काट कूट के आप डबल जीरो सही से काटने के बाद दो दूना अंतिम में चार आना चाहिए, सभी में चार लगता है दो ऑप्शन में गुना कर लीजिए ना, बारह दूना चौबीस के चार हासिल दो, बारह पच्चीस साठ दो बासठ, छह सौ चौबीस, ऑप्शन डी करेक्ट। क्या कोई दिक्कत बन जाएगा? सो इजी प्रश्न। देखिए कुछ प्रश्न हार्ड भी होंगे, कुछ प्रश्न इजी भी होंगे, कुछ प्रश्न मॉडरेट भी होंगे, तो घबराएंगे नहीं। जो एग्जाम है जो आया है वही प्रश्न हम आपको करा रहे हैं, अपना मन से हम कुछ भी लेकर नहीं आए। अब चौदहवा प्रश्न देखिए जो CRPF में पूछा गया था दो हजार सत्रह में कारपेंटर के लिए। इसमें बताना है कि इसका लघुत्तम क्या है, एलसीएम निकालना। क्या एलसीएम आप नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं। एलसीएम आपको जो विधि से आता है वही विधि से निकालिए ना, ज्यादा विधि सीखने का इसमें क्या जरूरत है। अगर आप चाहते सीखना तो हम सिखा देंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर मान लेते हैं कि आप इसको बेसिक मेथड से ना बना के आप बोलते हैं सर ट्रिक से बताइए, तो ट्रिक से कैसे बनाते हैं, लेकिन थोड़ा इसमें आप और बेसिक से समझ के चलना होता है। यहाँ पर ट्रिक बता देंगे तो धरफड़ा जाएंगे आप, बेसिक से तो आप बना ही लेंगे। करते क्या है कि सबसे बड़ा संख्या लेते हैं चौवन, और चौवन के पहाड़ा पड़े चौवन एकम चौवन, चौवन दूना एक सौ आठ, चौवन तिहाई एक सौ बासठ और चौवन चक्का दो सौ सोलह और चौवन पचे पचे पच्चीस दो सौ दो सौ सत्तर आ जाएगा ना, दो सौ सत्तर, और चौवन छक्का चार सौ बत्तीस आ जाएगा, ये आ जाएगा। ऐसे पहाड़ा पढ़ते हुए चलेंगे ना। अब देखिए कौन सा इसका एलसीएम सही होगा, तो चौवन मान के चलते कि सही है, करेक्ट, सपोज दैट इसमें चौवन ऑप्शन में है ना, तो मान के चलते कि यह सही है थोड़ा देर के लिए। अगर यह सही होता ना तो आठ के पहाड़ा में चौवन को आना चाहिए था, तो आठ के पहाड़ा में चौवन कभी भी नहीं आएगा, इसलिए डियर यह गलत हो गया। अगर 108 को मान के चलते तो आठ के पारा में 108 आ जाएगा, ठीक है। क्या 24 के पारा में 108 आएगा? नहीं ना आएगा, 24 के पारा में 108 नहीं आएगा, इसलिए यह गलत हो गया। अब 216 को टेस्ट कीजिए, आठ के पारा में 216 आएगा, काट के देखेंगे आठ दूना सोलह, आठ सौ छप्पन आ जाएगा। 24 के पारा में कट जाएगा, आराम से कट जाएगा। 36 के पारा में कटेगा तो 36 का मतलब होता है डियर छः गुने छः, और छः गुने छः छत्री अठारह छिया एक छत्तीस अठारह बच गया तीन छः छः एक छत्तीस, ये कटा, लेकिन ये छः से फिर से नहीं कटेगा। इसका मतलब हुआ डियर कि 216 गलत जवाब है। अब 432 पे जाते हैं। अब 432 पे जाएंगे तो आठ से लग जाएगा, आठ चौक बत्तीस, आठ पैसे चालीस, कट जाएगा आराम से। चौबीस के पारा में आठ त्रिक चौबीस, इसमें आठ और तीन से डिवाइड लगाएंगे तो इतना सारा आपको दिमाग खपाना पड़ रहा है। इससे बेस्ट है आप बेसिक मेथड से निकाल लेते हैं, लेकिन कर लीजिए ना, क्या दिक्कत है। आठ से लग जाएगा, सात में चार तीन सात दो नौ, तीन से भी लग जाएगा। इसी प्रकार से छत्तीस है तो छत्तीस है तो छः गुने छः से भी लगना चाहिए, छः गुने छः से, या छत्तीस को आप बारह तिहाई छत्तीस बोल सकते हैं, चार बारह तिहाई छत्तीस, तो बारह गुने तीन से लगा लीजिए। जैसे यहाँ बारह गुने तीन से लगाएंगे तो बारह गुने तीन का मतलब हुआ कि बारह के पारा है बारह तिहाई छत्तीस, बच गया सात दो बार छक बहत्तर और तीन के पारा में कट जाएगा, ये आराम से कट गया छत्तीस के पारा में। इसी प्रकार से चौवन के भी पहाड़ा में कट जाएगा, तो जो सबके पहाड़ा में कट जाए उसी को हम बोलते हैं डियर एलसीएम। इसी प्रकार से यह कट जाएगा, तो आंसर आपका आ गया चार सौ बत्तीस। कर लेंगे, जब ये तीनों ऑप्शन हुआ तो ऑटोमेटिक वो होना तय है, इसको तो आप कोई विधि से कर सकते हैं, कला इसमें दिमाग लगाते हैं। अब आइए डियर नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न ये रहा, विशेष दिक्कत के लिए तो हम आपको बताएंगे। इसका एचसीएफ ज्ञात करने के लिए बोला था, बताइए एलसीएम और एचसीएफ पूछा जाता है CRPF के CONSTABLE में, लेकिन ये कारपेंटर लेवल का प्रश्न है, कारपेंटर जो बनना चाहते हैं उनके लिए। अब इसका आंसर बताइए, इसका एचसीएफ निकालना बहुत सारा तरीका है निकालने का, आप चाहे तो भाग विधि से भी बना सकते हैं। तो भाग विधि से बनाने के लिए आप करते क्या है कि ये चौवन है, दो सौ अट्ठासी है और तीन सौ साठ है, आप दोनों तीनों में से किसी दो को एक साथ आप ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। सपोज के मान लीजिए ये दोनों लेते हैं, तो दो सौ अट्ठासी में पहला बार आपको चौवन से डिवाइड करना हो। अब चौवन के पार आप पढ़ेंगे, सर कितना मरतब लगा है, छः मरतब लगेगा, बोलेंगे ना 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 छः मरतब तो ज़्यादा हो जाएगा, पाँच मरतब लगेगा क्या, हाँ पाँच मरतब लग जाएगा, पाँच चौका बीस, पच्चीस पच्चीस आठ दो सत्ताईस, दो सौ सत्तर घट के आ जाएगा इतना, ये आ गया। फिर आ जाएगा चौवन, ऊपर से अट्ठारह तिहाई चौवन, यानी कि यहाँ तक का जो एचसीएफ आया वह अट्ठारह आया। अब अट्ठारह आया तो अट्ठारह को अब इसके साथ लेते हैं, यानी कि तीन सौ साठ में फिर से हम अट्ठारह से डिवाइड करेंगे ऐसे, तो ये लग जाएगा अट्ठारह दूना छत्तीस और ये कट भी जाएगा और ये बीस मरतबे कट जाएगा। तो जिस टेबल से कट जाए वही होता है आपको फाइनली एचसीएफ, यानी कि यहाँ पे अट्ठारह से लग रहा है, तो फाइनली इसका एचसीएफ अठारह आ गया। बताइए अभी तक कोई दिक्कत आपको, ज़्यादा दिक्कत है तो पता ही है आपको, नंबर डिस्क्रिप्शन के लिंक में दिया गया, कर लेंगे संपर्क आप। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Dose थ्री आपको कैसा लगा? क्या आप लोग चाहते हैं कि Maths का फाउंडेशन वैक्सीनेशन कोर्स आना चाहिए जिससे आपका छः महीना Maths कंप्लीट? तो चलिए अगर चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा और फिर मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट क्लास में, यानी कि Dose.
थ्री में। ये Dose टू था, सॉरी Dose टू आपको कैसा लगा बता दीजिएगा, ठीक ना। जो भी अगर छोटी मोटी गलती हुई होगी मुझसे, इसके लिए हम सॉरी चाहते हैं, क्योंकि इस वीडियो बनाने के समय यहाँ पे कोई भी लोग प्रेजेंट नहीं है, मैं अकेला वीडियो बनाता हूँ। तो आप सोचिए कि अकेला आदमी का दिमाग तो कहीं ना कहीं खराब हो ही जाता है कभी कभी, तो कुछ ही बोला जाएगा, तो इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू, शुक्रिया।